Hello everyone, welcome to the channel Gyapanacademy. चलिए आज के इस वीडियो से हम लोग स्टार्ट करते हैं फिजिक्स का नया चैप्टर जिसका नाम है विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव, magnetic effect of electric current. बहुत ही मज़ेदार सा चैप्टर है ये। इसके पहले वाले वीडियो में हम लोग क्या पढ़ चुके हैं, विद्युत धारा का तापीय प्रभाव या फिर ऊष्मीय प्रभाव, जिसके कारण आपका क्या चल रहा था, हीटर गर्म हो रहा था, इलेक्ट्रिक चूल्हा चल रहा था, आपका आयरन क्या हो रहा था, गर्म हो रहा था, आप इस्त्री कर पा रहे थे अच्छे से। तो अब इस चैप्टर में आप लोगों को पढ़ना है विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव, यानी कि विद्युत धारा के प्रवाहित होने के कारण हमें चुंबकीय क्षेत्र दिखने को मिलेगा, उसको समझेंगे। लेकिन ये जो चैप्टर है ना, अगर आप लोग साइंस के बुक के हिसाब से देखेंगे ना तो ये चैप्टर नंबर तेरह है, ठीक है। यहाँ पर मैं बता देती हूँ, चैप्टर में कंफ्यूजन रहता है कि कितना नंबर चैप्टर है। तो साइंस के बुक के हिसाब से, एनसीईआरटी के साइंस के बुक के हिसाब से ये चैप्टर नंबर तेरह है, और सिर्फ फिजिक्स का बुक लेकर आप देखेंगे तो फिजिक्स के बुक के हिसाब से ये चैप्टर नंबर फाइव है। तो आप इस कुछ भी बोल सकते हैं, चैप्टर नंबर तेरह या फिर चैप्टर नंबर फाइव, कोई भी, ठीक है। वैसे चैप्टर कोई भी हो, हमें पढ़ने से मतलब है, समझ में आ जाना चाहिए, ठीक है। अब देखिए, क्योंकि इसमें चुंबक के बारे में समझना है तो चुंबक के बारे में पढ़ना तो पड़ेगा। तो देखिए, आप लोग तो चुंबक जानते ही होंगे। चुंबक वह पदार्थ होता है, मैग्नेट वह पदार्थ होता है जो किसी भी लोहे या फिर लोहे से बनी वस्तु को अपनी ओर आकर्षित करता है, अपनी ओर खींचता है और अपने ऊपर चिपका लेता है, उसी को बोलते हैं चुंबक। और चुंबक जो होता है ना, अलग अलग शेप और साइज का होता है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। ये ये क्या है, ये लंबा सा चुंबक है, आयताकार है, ठीक है। कोई यू टाइप का होता है, कोई गोल होता है, ठीक है, कोई क्या होता है, बेलनाकार होता है। तो अलग अलग शेप और साइज का चुंबक आता है, इससे आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है। सबका एक ही काम होता है, आकर्षित करना, किसको, लोहे या फिर लोहे से बनी वस्तु को, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए, जो चुंबक होता है ना, जितना एरिया के, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर मैं आप लोगों को समझाने के लिए, ये मान लीजिए चुंबक मैं बना ले रही हूँ, ये भी एक तरह का चुंबक है, ठीक है। ये जो चुंबक है ये क्या करेगा, लोहे या फिर लोहे से बनी वस्तु को अपनी ओर खींचेगा, आकर्षित करेगा। तो जितने एरिया तक के वस्तुओं को ये अपनी ओर आकर्षित करेगा, यानी कि जितना एरिया तक, जितना क्षेत्र तक के वस्तुओं को अपनी ओर खींचकर अपने में चिपकाएगा, इस एरिया को बोला जाता है चुंबकीय क्षेत्र। क्या बोला जाता है, चुंबकीय क्षेत्र। और इस चुंबकीय क्षेत्र के बाहर अगर कोई भी लोहे या फिर लोहे से बनी वस्तु रख देंगे तो ये चुंबक उसको आकर्षित नहीं कर पाएगा, और वही इस चुंबकीय क्षेत्र के अंदर रखेंगे ना तो ये अपनी ओर आकर्षित कर पाएगा, ठीक है। तो ये चुंबकीय क्षेत्र समझ में आ गया। इसको अगर आप लोग प्रैक्टिकली समझना चाहते हैं ना, तो चलिए मैं आप लोगों को प्रैक्टिकली कर कर भी दिखा देती हूँ।
देखिए एक छोटा सा ये चुंबक है, देख पा रहे होंगे, बहुत छोटा है। वैसे मैं दिखाना नहीं चाह रही थी लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश कर रही हूँ। देख लीजिए ये छोटा सा चुंबक है। और जितना यहाँ पर एक और बात ध्यान दीजिए, जितना बड़ा चुंबकीय चुंबक रहेगा उतना ही ज़्यादा चुंबकीय क्षेत्र रहेगा और उतना ही ज़्यादा दूर की वस्तुओं को अप, अपनी ओर आकर्षित कर लेगा। तो देखिए ये छोटा सा चुंबक है ना, इसका चुंबकीय क्षेत्र मात्र कितना होगा, इतना ही होगा, ठीक है। और ये ये क्या करेगा चुंबक, लोहे या फिर लोहे से बनी वस्तु को क्या करेगा, अपनी ओर आकर्षित करेगा, यानी कि खींचेगा। तो ये देखिए ये एक लोहे का क्या है, चेन है, आप लोग देख पा रहे हैं लोहे का चेन है। आप लोग लोहे के चेन की जगह लोहे का कील या फिर कुछ भी ले सकते हैं, लोहे का बना होना चाहिए। तो ये चुंबक हो गया और ये लोहे की चेन हो गई। अब देखिए इस कैसे अपनी ओर ये चुंबक खींचेगा, आप लोगों को पास से दिखा दे रही हूँ। देखिए ये जो है ना, इसके पास में लेकर जा रही हूँ, देखें कैसे अपनी ओर ये आकर्षित कर पाया। ये लोहे की चेन थी, चैन थी और ये चुंबक था। एक बार फिर से देखिए, देखिए, देखें इसमें अपने पास, मैं अपने से नहीं लेकर गई, ये खुद से अपने से खींचा, यानी कि इसका जो चुंबकीय क्षेत्र है वो इतना दूर में है, इसीलिए इतना पास लाने पर ये क्या कर रहा है, अपने में चिपका दे रहा है। इतना दूर रखने पर ये अपनी ओर आकर्षित नहीं कर पा रहा है, इतना पास लाने पर अपने में चिपका दे रहा है। इसीलिए ये छोटा सा चुंबक है, इसलिए इसका चुंबकीय क्षेत्र क्या है, कम है, ठीक है। तो जितना बड़ा चुंबक रहेगा उतना ही ज़्यादा चुंबकीय क्षेत्र होगा। अगर ये बड़ा रहेगा तो इतना भी दूर में रखूँगी ना तो अपने में चिपका लेगा, ठीक है। तो ये समझ में आ गया चुंबक और चुंबकीय क्षेत्र। अब आगे देखिए, इसको ना मैं मिटा देती हूँ, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए चुंबक और चुंबकीय क्षेत्र में। देखिए अब इसी तरह का आप लोगों को चुंबक ले लेना है लंबा सा, और जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं इस तरह का चुंबक ले लेना है और उसके बीच से एक धागा या फिर रस्सी को बांध देना है और इस तरह हवा में लटकाना है। तो उस चुंबक का जो सिरा उत्तर की ओर संकेत करेगा, उत्तर की ओर इशारा करेगा, उस सिरे को बोला जाता है नॉर्थ पोल, यानी कि उत्तरी ध्रुव। और इसीलिए चुंबक के एक सिरे को एन से दिखाया जाता है। देखिए जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, एक सिरा एन, एक सिरे पर क्या लिखा है, एन लिखा है। और उस चुंबक का जो हवा में लटका है, जो सिरा दक्षिण की ओर संकेत करेगा, दक्षिण की ओर इशारा करेगा, उस सिरे को बोला जाता है साउथ पोल, यानी कि दक्षिणी ध्रुव। और इसीलिए साउथ पोल होने की वजह से उसको एस से दिखाया जाता है। तो चुंबक में नॉर्थ पोल और साउथ पोल एन और एस लिखा रहता है, दो सिरा होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ए, ये उसी तरह का चुंबक है और इसका एक सिरा एन हो गया और दूसरा एस हो गया, नॉर्थ पोल और साउथ पोल। एक और चुंबक ले लेती हूँ, इसका ये साउथ पोल, ये नॉर्थ पोल, ठीक है। अब जरा समझने की कोशिश कीजिए, ये चुंबक है, ठीक है। इसका नॉर्थ पोल ये है, साउथ पोल ये है। अब मैं दूसरा एक चुंबक इसी के पास ला रही हूँ, ये वाले चुंबक के पास, पहले वाले चुंबक के पास, ठीक है, जिसका ये नॉर्थ पोल है और ये साउथ पोल है, यानी कि पहले चुंबक के साउथ पोल के पास दूसरे चुंबक का नॉर्थ पोल ला रही हूँ, तो ये एक दूसरे को क्या करते हैं, आकर्षित करते हैं। ये इसको आकर्षित करेगा और ये इसको आकर्षित करेगा, यानी यहाँ पर खिंचाव होगा, ये आपस में क्या करेंगे, चिपकाएंगे, आकर्षण होगा। या फिर दूसरे केस में देखिए, इसमें साउथ साउथ पोल है और नॉर्थ पोल है। इस नॉर्थ पोल के पास दूसरे चुंबक का अगर हम साउथ पोल लेकर आते हैं, ठीक है, तो पहले चुंबक का नॉर्थ पोल है, दूसरे चुंबक का साउथ पोल, ये भी एक दूसरे के क्या है, अपोजिट है, तो ये भी क्या करेंगे, एक दूसरे को आकर्षित करेंगे और इनके बीच भी क्या होगा, आकर्षण होगा। लेकिन वही आगे देखिए, एक चुंबक एक और ले ली, एक मिनट अच्छा से बना दूँ, ये देखिए एक चुंबक ये नॉर्थ और ये साउथ हो गया, एक और चुंबक ले ले रही हूँ, ये साउथ और ये नॉर्थ, ठीक है। तो ये मैग्नेट हो गया नॉर्थ, इसका नॉर्थ पोल हो गया, ये साउथ पोल है। अब इसी पहले वाले चुंबक के साउथ पोल के सामने अगर मैं दूसरे वाले चुंबक का सेम वाला सिरा यानी कि साउथ पोल ही लेकर आऊँगी तो पता है क्या होगा, अब यहाँ पर ये सेम सेम सिरा है, यहाँ पर एक दूसरे के अपोजिट थे ना, तो साउथ और नॉर्थ था, पोल था, तो ये एक दूसरे को आकर्षित कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर सेम है, समान है, समान सिरा है, ये भी साउथ पोल ये भी साउथ पोल, तो ये एक दूसरे को धक्का लगाएंगे, ये ये इसको इधर धक्का लगेगा, ये उसको उधर धक्का लगेगा, और ये एक दूसरे को क्या करेंगे, विरोध करेंगे, यानी कि विकर्षित करेंगे, प्रतिकर्षित करेंगे। तो यहाँ पर क्या होगा, प्रतिकर्षण होगा, ठीक है। या फिर इस साउथ, इस दूसरे वाले चुंबक के नॉर्थ पोल, नॉर्थ पोल के पास एक और चुंबक लाइए, उसका भी नॉर्थ पोल होना चाहिए, और दोनों सेम सेम है, तो ये भी क्या करेंगे, एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे, धक्का लगाएंगे, पास आने देंगे ही नहीं। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, बिल्कुल यह चार्ज की तरह होता है, जैसे पॉजिटिव और नेगेटिव या फिर नेगेटिव पॉजिटिव एक दूसरे को आकर्षित करते हैं और सेम चार्ज यानी कि प्लस प्लस या फिर माइनस माइनस एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं, बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर चुंबक पर होता है। एक दूसरे के अपोजिट सिरा एक दूसरे को क्या करते हैं, आकर्षित करते हैं, खींचते हैं, और सेम सेम सिरा, समान सिरा क्या करते हैं, प्रतिकर्षित करते हैं। तो यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ तक समझ में आ गया ना, तो आप लोगों को अब विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव समझने में कोई भी परेशानी नहीं होगी, बहुत अच्छे तरीके से समझ में आएगा। अब सुनिए बात को, इस चीज़ को मैं मिटा दूं, देखिए मिटा दे रही हूँ। अब जरा आगे समझिए, ये 1820 ईस्वी की बात है, अभी तो 2021 चल रहा है। 1820 ईस्वी से पहले ये माना जाता था कि जो चुंबक है वो अलग है, जो चुंबकीय क्षेत्र को उत्पन्न करता है, और विद्युत धारा जो है वो अलग चीज़ है, वो विद्युत क्षेत्र को उत्पन्न करता है। मतलब विद्युत धारा और चुंबक ये अलग अलग है, ठीक है। लेकिन 1820 में एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम था ऑर्स्टेड और इनका पूरा नाम क्या था, हेंस क्रिश्चियन ऑर्स्टेड। इनसे गलती से एक ऐसा एक्सपेरिमेंट हो गया जिसने इस दुनिया के विज्ञान को ही बदल डाला। मतलब ऑर्स्टेड नाम के वैज्ञानिक गलती से एक्सपेरिमेंट कर कर ये बात साबित भी कर दी, प्रूव भी कर दी कि विद्युत धारा और चुंबक के बीच बहुत ही खूबसूरत सा रिलेशन होता है, संबंध होता है। और इस रिलेशन के समझने के बाद, जानने के बाद इस दुनिया में बहुत नए नए आविष्कार होना स्टार्ट हो गए और जो हमें अपने चारों तरफ देखने को मिलते हैं। तो हम लोग उस रिलेशन को समझेंगे और उस एक्सपेरिमेंट को समझेंगे जो ऑर्स्टेड ने किया था, और उसी के साथ साथ हम लोग विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव को भी बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। अब आप लोगों की स्क्रीन पर एक इमेज शो हो रहा है, इसको देखिए और अपने दिमाग को दौड़ाइए और बताइए किस चीज़ का इमेज है। देखिए ज़रा ध्यान से, ये है कंपास, जिसको हम लोग बोलते हैं दिशा सूचक। मतलब इस कंपास को रखकर दिशा का आइडिया हम लोग लगाते हैं और इसी दिशा सूचक में एक बीच में छोटी सी सुई होती है, देखिए, ठीक है, वो अपने आप में एक चुंबक होती है जिसका एक सिरा एन होता है और दूसरा सिरा एस होता है, ठीक है। और इसको अगर आप लोग लेकर कहीं भी चले गए ना दिशा सूचक को, किसी अनजान जगह पर, आप लोगों को आइडिया नहीं है कि कौन पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण है, तो इसको रख दीजिए और उस सुई का, उस कंपास का, कंपास के सुई का एन वाला सिरा जिधर इशारा करेगा समझ जाइए उत्तर है, और एस वाला सिरा जिधर इशारा करेगा वो समझ जाइए दक्षिण है। तो इस तरह आप अनजान जगह पर उत्तर दक्षिण का क्या कर सकते हैं, दिशा पता कर सकते हैं और उसके हिसाब से पूरब पश्चिम का भी तो आइडिया लगा सकते हैं ना। तो ये क्या है, कंपास, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं है। अब इसमें एक छोटी सी सुई है जो अपने आप में एक चुंबक है, ठीक है। अब इस चुंबक को कौन परेशान कर सकता है, कौन विक्षेपित कर सकता है? अगर इसको कहीं पर रख दिया जाए और इसको विक्षेपित हिलाने की कोशिश की जाए उसके सुई को, उसको बिना टच किए, तो कैसे हो सकता है ये पॉसिबल? पॉसिबल हो सकता है। बस उस कंपास के पास आप लोग एक चुंबक को लेकर जाइए। चुंबक को जैसे ही लेकर जाएंगे ना, मान लीजिए चुंबक का एन वाला सिरा लेकर जाएंगे तो उस कंपास का जो एस वाला सिरा है उस चुंबक की तरफ घूम जाएगा, ठीक है। मतलब उस कंपास में क्या आ जाएगा, विक्षेप आ जाएगा, वो हिलना स्टार्ट हो जाएगा, परेशान हो जाएगा। और अगर चुंबक का एस वाला सिरा कंपास के पास लेकर जाएंगे तो कंपास के सुई का एन वाला सिरा उस चुंबक की तरफ घूम जाएगा। मतलब बिना छुए इस कंपास को कौन विक्षेपित कर सकता है, कौन विक्षेपित कर सकता है? सिर्फ और सिर्फ चुंबकीय क्षेत्र। कौन? चुंबकीय क्षेत्र। तो यहाँ पर जो ऑर्स्टेड नाम के वैज्ञानिक थे ना, ये कोई दूसरा एक्सपेरिमेंट कर रहे थे और उन्होंने इस तरह सर्किट तैयार की हुई थी, परिपथ तैयार किए हुए थे, ठीक है। और ये जो तार गया था उसी के जस्ट नीचे इन्होंने गलती से एक कंपास रख दिया था, वही दिशा सूचक रख दी थी जो आप लोग अभी देखें, ठीक है। जैसे कि मेज था उसके ऊपर कंपास रखा हुआ था और कंपास के जस्ट ऊपर से ही इस तरह तार गया था इस सर्किट का, और वो कोई दूसरा एक्सपेरिमेंट कर रहे थे। अभी जो उन्होंने पहली स्थिति में क्या की थी, अभी खुली खुली हुई कुंजी थी, मतलब इसमें से कोई विद्युत धारा प्रवाहित नहीं हो रही थी। तो ये जो कंपास था ये भी चुपचाप शांत था, इसका सुई कोई विक्षेप नहीं दे रहा था।
लेकिन दूसरी स्थिति में इन्होंने जैसे ही इस कुंजी को बंद की तो इसमें से विद्युत धारा प्रवाहित होना क्या हो गया, स्टार्ट हो गया इस दिशा में, ठीक है। और जैसे ही इस परिपथ से विद्युत धारा प्रवाहित होना स्टार्ट हो गया, ये जो तार के नीचे जो ये दिशा सूचक रखा था कंपास, इस दिशा में सुई थी ना, अब ये सुई इस दिशा में मुड़ गई, मतलब इस दिशा में विक्षेपित हो गई, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह बार बार हो रहा था और जो थे ऑर्स्टेड ये ध्यान नहीं दे रहे थे, वो परिपथ को बंद कर रहे थे फिर खोल रहे थे, बंद कर रहे थे खोल रहे थे, विद्युत धारा प्रवाहित हो रही थी फिर रुक रही थी, और ये बार बार सुई में विक्षेप हो रही थी, ये सुई जो है वो परेशान हो रही थी और ऑर्स्टेड ध्यान नहीं दे रहे थे। लेकिन उनका अचानक इस कंपास पर ध्यान चला गया, तो उन्होंने देखा ओ माय गॉड, ये तो बहुत बड़ा बात है। तो ये जो एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं दूसरा उसको छोड़ दिए, अब इसी पर फोकस करने लगे। उन्होंने देखा कि ये परिपथ बंद था तो सुई एकदम शांत थी, परिपथ जैसे ही उन्होंने स्टार्ट किया मतलब विद्युत धारा प्रवाहित हुई तो ये सुई का विक्षेप इस दिशा में हो गई, इस दिशा में, मतलब ये सुई क्या हो गई, विक्षेपित हो गई। फिर उन्होंने और इसमें दिमाग लगाने की कोशिश की, उन्होंने और भी ज़्यादा विद्युत धारा का मान बढ़ा दिया, तो और भी ज़्यादा ये सुई क्या होने लगी, और भी ज़्यादा इस तरह विक्षेपित होने लगी, इस तरह इस तरह विक्षेपित होने लगी, ठीक है। तो उन्होंने देखा कि विद्युत धारा के कारण ये क्या हो रहा है, कंपास में विक्षेप हो रहा है, ठीक है, इस तरह हुआ था, ठीक है। अब उन्होंने एक और दिमाग लगाया, जो धारा इधर से इधर प्रवाहित हो रही थी, अब उन्होंने धारा की दिशा को बदल दिया। अब यहाँ पर प्लस माइनस ना देकर माइनस प्लस देते हैं, यहाँ पर माइनस दे दीजिए, यहाँ पर प्लस, इस तरह, ठीक है। अब ये जो धारा प्रवाहित हो, हो करवाए वो उल्टी दिशा में करवाए, इस तरफ दिशा को क्या कर दिए, चेंज कर दिए। तो अब ये जो सुई का विक्षेप था इधर था ना, अब ये सुई का विक्षेप की दिशा भी क्या हो गई, बदल गई और इस तरह विक्षेप होने लगा। यानी कि वहाँ पर उन्होंने तीन चीज़ें देखी, तीन चीज़ें ऑब्जर्व की। पहली चीज़ ये कि विद्युत धारा के प्रवाहित होने पर कंपास की सुई में क्या हो रहा है, विक्षेप हो रहा है, ठीक है। दूसरी चीज़ ये देखी उन्होंने कि जैसे जैसे विद्युत धारा का मान बढ़ाया जा रहा है वैसे वैसे कंपास की सुई में भी क्या हो रही है, विक्षेप का मान बढ़ रहा है, ठीक है। फिर तीसरी चीज़ ये देखी, तीसरी चीज़ उन्होंने ये ऑब्जर्व की कि विद्युत धारा की दिशा बदल देने पर जो चुंबकीय सुई के विक्षेप की दिशा है वो भी बदल जा रही है। तो ऑर्स्टेड ने ऑब्जर्व कर कर तो ये तीन बात बता दी, लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने ये भी बात बताया कि जिस कंपास के सुई को, जिस दिशा सूचक के सुई को सिर्फ और सिर्फ चुंबक विक्षेपित कर पा रहा था, चुंबकीय क्षेत्र क्या कर रही थी, परेशान कर रही थी और उसको विक्षेपित कर रही थी, अब उसी कंपास की सुई को कौन विक्षेपित कर रहा है, तो यहाँ पर ये तार विक्षेपित कर रहा है जिसमें से विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है। और जिस तार में विद्युत धारा प्रवाहित होती है उसको बोला जाता है धारावाही चालक, यानी कि वह चालक जिसमें से धारा प्रवाहित हो। तो अब कंपास को कौन विक्षेपित कर रहा है, तो धारावाही चालक विक्षेपित कर रही है। अब इन्होंने पता लगाया क्यों, तो ये इसलिए क्योंकि धारावाही चालक में धारा प्रवाहित होने के कारण उसमें चारों तरफ क्या हो रहा था, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो रहा था और जिसके कारण ये कंपास की सुई विक्षेपित हो रही थी। ठीक है, तो यहाँ पर नई चीज़ देखने को मिली और यही चीज़ ऑर्स्टेड ने बताया कि विद्युत धारा के प्रवाहित होने के कारण चुंबकीय क्षेत्र देखने को मिलता है और इसी प्रभाव को हम लोग बोलते हैं विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव। कोई दिक्कत नहीं है। और इस रिलेशन के बाद इस दुनिया में नए नए आविष्कार होना स्टार्ट गए हो गए और जो कि हम लोग नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे, हर एक एक चीज़ को बेहतर तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ तक समझ में आ गया विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव, कोई दिक्कत नहीं। विद्युत धारा के प्रवाहित होने के कारण चुंबकीय क्षेत्र देखने को मिलता है जिसे बोलते हैं चुंबकीय प्रभाव। अब इसको याद और रटने की ज़रूरत है, ये तो माइंड में फिट होना चाहिए, समझ में आ जाना चाहिए, आप लोग डेफिनेशन खुद बना लेंगे। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।